दोस्तों, आप सारे व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से इस पर्टिकुलर वीडियो में UPPCS ro 2016 के री एग्जाम के लिए हम लोग यहाँ पर test करेंगे हिंदी सेक्शन के लिए। तो इसमें छह विषय, छह Topic दिए गए थे, आपको SECTION WISE इसमें test मिलेंगे। पहला वहाँ पर विलोम लिखा हुआ है, विलोम, तो विलोम का यहाँ पर test है, 50 क्वेश्चन है इसमें। आप चाहें तो हमारे साथ इसको सॉल्व कर सकते हैं और अपने स्कोर जरूर कमेंट करके बताइएगा। आरूढ़ का विलोम शब्द बताना है, तो आरूढ़ का विलोम शब्द क्या होगा? आरूढ़ का विलोम शब्द बनेगा अनारूढ़। ठीक है, आरूढ़ मतलब होता है कहीं पर बैठा हुआ या फिर चढ़ा हुआ। अनारूढ़ होगा जो ना बैठा हो ना चढ़ा हो। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट है फर्स्ट का। उत्तरायण है, उत्तरायण और दक्षिणायन आपने सुना होगा, और ज्योग्राफी का भी पार्ट है, कल्चर का भी पार्ट है हमारा। उत्तरायण का हमारा विलोम होता है दक्षिणायन, option number D. Third question, नास्तिक है। नास्तिक का मतलब क्या हो, होता है जो किसी धर्म में, किसी पंथ में विश्वास ना रखता हो, और इसका विलोम हो जाएगा आस्तिक, जो आस्था रखता हो किसी धर्म में, ऑप्शन नंबर बी। कलुष है फोर्थ में, कलुष का मतलब होता है, अ, गंदा कह सकते हैं हम लोग, घिनौना, negative सेंस में इसको यूज किया जाता है। कलुष का विलोम हो जाएगा निष्कलुष, ऑप्शन नंबर बी निष्कलुष। वक्र का मतलब होता है टेढ़ा, अ, वक्र का विलोम शब्द हो जाएगा सीधा, यानी कि रिजु, ऑप्शन नंबर ए रिजु। खाद्य है सिक्स्थ में, अखाद्य है। अखाद्य का मतलब होता है इनएडिबल, जिसे खाया ना जा सके, और इसका विलोम शब्द बन जाएगा खाद्य, ऑप्शन नंबर सी, जो खाने योग्य हो यानी कि खाद्य। उथला, उथला का मतलब होता है छिछला, जो ज़्यादा गहरा ना हो, तो उथला का विलोम शब्द हो जाएगा गहरा, ऑप्शन नंबर डी। इसका पर्यायवाची बनेगा छिछला। गमन है एट्थ में, गमन का मतलब होता है कहीं जाना, जाने की क्रिया होती है गमन, तो गमन का हो जाएगा उल्टा आगमन, गमन यानी जाना, आगमन का मतलब होता है आना वापस, तो ये होता है ए, ए हो जाएगा इसका विलोम। आहूत का मतलब होता है जो आया हुआ हो, गति का मतलब आपको पता है, और गरिमा का मतलब आपका स्वाभिमान, आपकी निष्ठा। प्रतिघात है नाइन्थ में, प्रतिघात का विलोम हो जाएगा घात, ऑप्शन नंबर ए। नीरस का विलोम जिसमें कोई रस ना हो, ठीक है, तो नीरस का विलोम हो जाएगा सरस, जिसमें रस हो, ठीक है। अगर सरस नहीं गिवन है तो हो जाएगा रसीला, ऑप्शन नंबर बी, जिसमें रस हो रसीला या फिर सरस, और जिसमें रस ना हो नीरस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ग्यारहवां वर्ड है गौण। गौण का इस्तेमाल जो है आम बोलचाल की भाषा में, साइंटिफिक सेइंग में यूज होता है। तो गौण का मतलब होता है सेकेंडरी, हम लोग कह सकते हैं, अप्रोप्रिएट वर्ड होगा इंग्लिश से, होमोलोगस जो है। गौण का मतलब होता है सेकेंडरी। जैसे अगर कोई गाना चल रहा हो किसी फिल्म का, तो उसमें जो कोरियोग्राफर होता है उसकी भूमिका प्रधान हो जाती है, जो मेन फिल्म का डायरेक्टर है उसकी भूमिका गौण हो जाती है, ठीक है। तो डायरेक्टर की भूमिका कोई सीन शूट करने में होती है, गाना शूट करने में भूमिका जो है डायरेक्टर की गौण होती है, प्रधान होती है कोरियोग्राफर की। तो गौण हो जाएगा यहाँ पर सेकेंडरी, और गौण का हमको विलोम बताना है तो हो जाएगा यहाँ पर प्रधान।
Option number C. Question number बारह है, करुण है दिया हुआ शब्द, इसका विलोम क्या होगा? करुण का विलोम शब्द हो जाएगा निष्ठुर, ऑप्शन नंबर बी। ध्वंस यानी कि जो विनाश होता है और विनाश का उल्टा हो जाता है निर्माण होना या फिर सृजन होना, तो सृजन या निर्माण होगा इसका सही आंसर डी, निर्माण या सृजन। प्रवीण का मतलब होता है कुशल, नवीन का मतलब नया, निवृत्ति मतलब क्या होता है? किसी चीज से निवृत्त होना। रंक का क्या होगा विलोम? राजा होगा। राजा और रंक आपने सुना होगा, एक कहावत भी है, राजा से रंक बन गया कोई, तो ऑप्शन नंबर सी होगा। भोगी का विलोम शब्द क्या होगा? भोगी का विलोम शब्द हो जाएगा आपका योगी, ऑप्शन नंबर ए। ऋणात्मक जो लिखा हुआ है, सारे जो civil services वाले एस्पिरेंट है, UPPCS का एस्पिरेंट, आपको पता होगा ऋणात्मक जो है marking लिख करके आता है नोटिफिकेशन में कि ऋणात्मक रूप से marking की जाएगी, ठीक है, वरना मतलब है कि negative marking की जाएगी। अगर आपने जो है चार क्वेश्चन गलत किए तो एक सही वाला काट लिया जाएगा, मतलब UPPCS अपर में तीन क्वेश्चन गलत किए तो एक सही वाला कट जाता है। ऋणात्मक का उल्टा होता है धनात्मक, ऑप्शन नंबर बी। विनीत, विनीत का उल्टा हो जाएगा यहाँ पर धृष्ट, ऑप्शन नंबर सी। वनीता का मतलब होता है स्त्री, और आपका वामा का मतलब होता है स्त्री या फिर दुर्गा का पर्यायवाची है। और धूर्त आप सभी को पता है, काफ़ी सारे। क्वेश्चन नंबर 18 है, इसमें शब्द है यथार्थ। यथार्थ का मतलब होता है ट्रू, जेन्युइन या फिर जो रियल होता है, रियल वर्ड जो है करस्पॉन्ड करता है इसको कि जो सत्य है, यथार्थ है, और इसका विलोम हो जाएगा कल्पित, ठीक है, जिसका, जिसकी कल्पना की गई हो वो कल्पित, और जो रियलिटी में घटित हो वो यथार्थ है, ठीक है। एक्सपेक्टेशन वर्सेस रियलिटी वाले मीम जो है इसी पर आधारित है पूरे, यथार्थ और कल्पित पर। निर्लिप्त लिखा हुआ है, निर्लिप्त का विलोम हो जाएगा लिप्त, ऑप्शन नंबर बी। ये आसान था। मिथ्या का मतलब क्या होता है? झूठ, और इसका विलोम बन जाएगा सत्य। अभद्र लिखा हुआ है, अभद्र से अगर आ उपसर्ग हम लोग हटा दें तो ये बन जाएगा भद्र, और वही इसका जो है आंसर है, ऑप्शन नंबर ए है इसका सही विलोम। नृत्य का मतलब आपको पता है नाच होता है। अशिष्ट यानी कि जो शिष्टाचार ना करे, ठीक है। असभ्य। अवशिष्ट मतलब क्या होता है? बची, बचा हुआ। 21 नंबर में वंद दिया हुआ है, यानी कि जो वंदना करने योग्य हो, और इसका विलोम बन जाएगा निंद, यानी कि इसकी निंदा करने योग्य हो, वो ये दोनों एक दूसरे के विलोम हो जाएंगे। वंद का मतलब ही वंदनीय होता है, वंदना करने योग्य, ये तो हो ही नहीं सकता। हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर निंदे, ऑप्शन नंबर बी। विज्ञ का मतलब क्या होता है? जो जानता हो। नित्य का मतलब होता है लगातार होने वाला।
सज्जन मृदुभाषी होते हैं, मृदु का विलोम बताना है अंडरलाइन पार्ट का, तो मृदु का विलोम हो जाएगा कटु, ऑप्शन नंबर सी। और इसका अगर पर्यायवाची पूछा होता तो मधुर हो जाता। आलोचना की उपेक्षा कर पूर्ण शक्ति से उत्तम कार्य करो, तो उपेक्षा का विलोम क्या बन जाएगा? अपेक्षा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही होगा डी। इच्छाएं कभी तृप्त नहीं होती, तो इच्छाएं कभी अतृप्त नहीं होती, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका सही होगा, ऑप्शन नंबर ए। अतृप्त, तृप्त का विलोम बनेगा अतृप्त। तुम्हारे अतिरिक्त कोई भी उस मूर्ख को नहीं समझ सकता, यहाँ पर मूर्ख होगा तो मूर्ख का यहाँ पर विलोम हो जाएगा प्राज्ञ, ठीक है, जो ज्ञानी हो, ऑप्शन नंबर बी। आप में से कोई विचक्षण का अर्थ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइए, जो लोग देख रहे हैं वीडियो को। इच्छा और आंसू जुड़वा बहने हैं, तो इच्छा का विलोम शब्द हो जाएगा अनिच्छा, ऑप्शन नंबर सी। ईश्वर सत्य है और प्रकाश उसकी छाया है, तो प्रकाश की जगह हो जाएगा यहाँ पर अंधकार, ऑप्शन नंबर बी। साहित्य के प्रति अनुराग पैदा करो, तो अनुराग का विलोम शब्द हो जाएगा विराग, ऑप्शन नंबर बी। अनुगमन का मतलब होता है पीछे चलना, और वैमनस्य का मतलब आपको पता ही है, मतभेद। अंतर्द्वंद शुरू होते ही उसने गहरी सांस छोड़ी, अंतर्द्वंद, अंतर्द्वंद का विलोम हो जाएगा बहिर्द्वंद, ऑप्शन नंबर बी। समझो ना अलभ्य किसी धन को, अलभ्य मतलब जो लाभ ना देता हो, तो अलभ्य का यहाँ पर विलोम हो जाएगा लभ्य, ऑप्शन नंबर बी सी। क्रोध से कीर्ति नष्ट होती है, कीर्ति का विलोम हो जाएगा अपकीर्ति, ऑप्शन नंबर डी। राजतंत्र में राजा महत्वपूर्ण होता है, तो राजतंत्र का विलोम हो जाएगा गणतंत्र, ऑप्शन नंबर ए। कृष्ण पक्ष कल से शुरू होगा, कृष्ण पक्ष का विलोम हो जाएगा शुक्ल पक्ष, ऑप्शन नंबर सी। शासक को अगंभीर नहीं होना चाहिए, अगंभीर का विलोम हो जाएगा आपका गंभीर, ऑप्शन नंबर डी। संपादक को उस खबर का खंडन छापना पड़ा, खंडन का विलोम विलोम क्या बनेगा? खंडन का विलोम हो जाएगा मंडन, ऑप्शन नंबर सी। पहले बाहरी झगड़ों से तो निपट लो, तो इसका विलोम हो जाएगा अंदरूनी झगड़े, ठीक है, यानी कि हम कह सकते हैं घरेलू झगड़े, ऑप्शन नंबर ए। आखिरी क्वेश्चन है कि अचल संपत्ति को लेकर न्यायालय में वाद चल रहा है, अचल का विलोम हो जाता है आपका चल संपत्ति।